And welcome to my new video. तो आज हम करने वाले हैं एक meakup लुक रिक्रिएट जो नवरात्रि स्पेशल या फिर छठ पूजा स्पेशल होगा। तो ये ना मेरा लॉन्ग वीडियो बहुत लंबे टाइम बाद आ रहा है और सबसे बड़ी बात ये फुल meakup वीडियो मेरे चैनल पे पहला है और मेरा भी ये इतना बड़ा meakup पहला ट्रायल है। तो इसको आप लोग प्लीज़ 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 ढेर सारा प्यार दीजिएगा। तो मैंने सबसे पहले अपने फेस पे ना मॉइस्चराइज़र लगा लिया है और उसके बाद लिप बाम लगा लिया है। मैंने अपनी स्किन को हाइड्रेट कर दिया और लिप्स को भी हाइड्रेट कर दिया। ये हाइड्रेट करना ना meakup से पहले बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हम अपनी स्किन को डैमेज तो नहीं कर सकते ना meakup से। और ये मेरा पहला ट्रायल था तो मैंने बहुत ज़्यादा प्रिकॉशन से सारा meakup किया है। मैंने रियल लाइफ में भी इतना meakup नहीं किया है, मुझे आता है पर मैंने नहीं किया है। तो यहाँ पे मैंने लगाया है सनस्क्रीन। तो सनस्क्रीन लगाने के बाद मैंने उसको अच्छे से मिला लिया है। सनस्क्रीन भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं अपनी स्किन को। तो उसके बाद मैं फिर से लगाऊंगी, इसके ऊपर से मैं फिर लगाऊंगी प्राइमर। जो meakup लगाने से पहले अगर हम प्राइमर लगाते हैं तो हमारे पोर्स जो हैं वो क्लोज़ हो जाते हैं और meakup पूरा खिल के शाइनी सा दिखता है। तो मैंने इसमें प्राइमर लगा के उसको अच्छे से मिला लिया है। उसके बाद मैं ले रही हूँ फाउंडेशन। गाइस मैंने पूरे meakup प्रोडक्ट नहीं बताए हैं क्योंकि मेरे पास सब एक एक दूसरे दूसरे कंपनी का कुछ भी स्पेशल मेरे पास meakup प्रोडक्ट नहीं है, इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा उस पर फोकस नहीं किया। मैंने meakup पे फोकस किया है। जैसे जैसे मेरे पास चीज़ें आती जाएंगी मैं ख़रीदती जाऊंगी, मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। तो फिर मेरे पास ये स्पंज को पानी में गीला करके उससे मैंने अपना ब्लेंड किया है फाउंडेशन को। अच्छे से ब्लेंड हो जाने के बाद फिर मैंने लिया है कंसीलर। तो अपने आंखों के नीचे डार्क एरियाज़ में मैं कंसीलर लगा रही हूँ और सच में ये कंसीलर मैं पहली बार लगा रही हूँ और अच्छा लगा। लगा के उसको ब्लेंड करने के बाद जो आई के नीचे का डार्क्स है, लिप्स के पास का, ये सारे ढक जाएंगे। ये meakup फॉर बिगिनर है, मैं भी सीख रही हूँ और इसी तरह से हम करते करते सीख सकते हैं। इतना कुछ बहुत बड़ी साइंस नहीं है meakup करने में। तो फिर मैं उसको ब्लेंड कर ले रही हूँ। और हाँ <laughs> मेरे मुंह बनाने पे मत जाओ, मैं पहली बार ट्राई कर रही हूँ ना, इसलिए इतने सारे फेसेस बन रहे हैं मेरे। उसके बाद मैं थोड़ा सा कंसीलर अपने अपर आई पे, अपर आईलिड पे भी लगा ली हूँ क्योंकि वहाँ पे हमको smokey eye बनाना है, तो थोड़ा सा सेट कर ली मैं उसको। उसके बाद मैंने मेरे आईब्रो को फिल किया है। ये मैंने लिया है ब्राउन कलर का पेंसिल, ये मैं डेली यूज़ करती हूँ, वही है, एडीएस का है। और उसको अच्छे से दोनों आईब्रोज़ अपना फिल कर लेंगे क्योंकि हम smokey eye बना रहे हैं तो अपने आईब्रोज़ को भी डार्क रखें थोड़ा सा बोल्ड दिखने के लिए। उसके बाद मैं ये आई meakup कर रही हूँ ना, तो मैं उसका शार्प एज आने के लिए ना मैंने प्लास्टर लगा लिया है दोनों साइड से। तो सबसे पहले मैं ब्लैक कलर का काजल ली हूँ और उसको अपने आईलिड्स के ऊपर लगा ली हूँ।
काजल लगाने के बाद हम उसको थोड़ा ब्लेंड कर देंगे तो एक बेस वहाँ का हमारा बेस रेडी हो जाएगा। हाँ मतलब आईलिड के पास का, एकदम आई के पास का। मैं सबसे पहले उस पर थोड़ा सेट करना भूल गई थी तो मैंने ऑरेंज कलर का आई शैडो लेके ऊपर से सेट कर दिया ताकि हमारा क्रीज अच्छे से दिखे दोनों साइड में। उसके बाद मैं ले रही हूँ ना ब्लैक कलर का आई शैडो और उसके बाद मैं अपने आउटर कॉर्नर से स्टार्ट करूँगी लगाना, इनर कॉर्नर तक थोड़ा सा लाइट रखूँगी इसको। Smokey eye मैं फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ, होप बहुत अच्छा आए और आप लोगों को पसंद भी आए और आप लोग सीख सकते हो मेरे से। अगर कुछ मैंने मिस्टेक किया इसमें तो प्लीज़ आप रिक्वेस्ट है कमेंट में बताओ, जो जिसको मालूम है मैं उसको करेक्ट करूँगी नेक्स्ट वीडियोस से। उसके बाद ना मैंने दोनों आईज़ पे सेम meakup कर लिया। उसके बाद थोड़ा ग्लिटर लेके मैंने आई शैडो के ऊपर लगाया है। वो क्लिप मैंने इसलिए हटा दिया क्योंकि उसके टाइम मैं मेरे फेस के सामने ही मिरर रख दी थी, इसलिए हटाना पड़ गया उसको, कुछ दिख ही नहीं रहा था। उसके बाद मैंने अपने अंडर आई को पूरा अच्छा नीट क्लीन देने के लिए वाइट कलर का आई शैडो लेके फिल कर दिया है अपर आई एरिए को। उसके बाद मैंने यही सेम ब्लैक काजल लिया है, अपने लोअर आई वाटर लाइन पे लगाया है, थोड़ा सा बाहर लगाया है और उसको भी थोड़ा ब्लेंड कर लिया। फिर मैंने एक हाइलाइटर लेके और उसको अपने इनर कॉर्नर पे, आई के इनर कॉर्नर पे थोड़ा सा लगाया है, थोड़ा ब्राइट दिखने के लिए, और आउटर कॉर्नर को भी नीट करने की ट्राई किया है मैंने। उसके बाद मैंने ले लिया है ब्लैक स्केच आईलाइनर, इसको मैंने नॉर्मली लगा लिया है। मैंने एक वीडियो में बताया था मुझे अच्छे से आईलाइनर लगाना नहीं आता है उतने अच्छे से, पर हम लोग सीख लेंगे सब कुछ साथ में, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद मैंने लगाया है पाउडर, पाउडर लगा के सेट कर लिया है। अब मैं लगा रही हूँ ब्लश। ब्लश के लिए भी मेरे पास एक ही आई शैडो पैलेट है, उसी से मैं सारा meakup कर रही हूँ गाइस। एक ही ब्रश भी है मेरे पास, बहुत सारे ब्रशेस नहीं है। Don't focus on that, ये फोकस करो कि इतने कम यूटिलिटी में अच्छे से meakup हो जाएगा, ज़रूरत नहीं है। सबके पास नहीं होती हैं सारी चीज़ें, सब उस पर कॉन्सेंट्रेट नहीं करता है। तो ठीक है, मेरे पास भी धीरे धीरे मैं कर लूँगी अगर अभी मैं meakup करना स्टार्ट की हूँ, पर अभी तक तो मेरे पास जो है उसी से मैं कर रही हूँ। होप अच्छा आए और आप लोगों को पसंद भी आए।
मेरा वही आई शेडो पैलेट सब काम कर गया, हाइलाइटर का, ब्लश का, कॉन्टोर का, आई शेडो का, सब कुछ। तो अब मैं उसी में से एक ग्लिटरी सिल्वर कलर लेके हाइलाइटर की तरह यूज़ कर ले रही हूँ। उसको कर भी सकते हैं, उसमें ऐसे सारे कलर्स दिए हैं ना उस बड़े पैलेट में कि आप हर चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। मैंने पूरा लगा लिया और हाथों से ही ब्लेंड कर लिया, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद मैं लगा रही हूँ लिपस्टिक। मैंने पिंक कलर की लिपस्टिक लगाई। ये मुझे थोड़ा ज़्यादा बोल्ड दिख रहा, ज़्यादा ही बोल्ड दिख रहा, तो फिर मैंने meakup फिक्सर मारा है अभी मैंने meakup को सेट करने के लिए। उसके बाद का ये लुक था पूरा रेडी होने के बाद। पर मुझे ना यहाँ पे लिपस्टिक मेरी थोड़ी डार्क दिख रही थी और मैं एक चीज़ भूल गई हूँ meakup में। आप वो लोग बताओ जल्दी से क्या भूली हूँ मैं, जल्दी जल्दी कमेंट करके बता दो कि मैं क्या भूली हूँ। इससे आगे वीडियो में आप देख लोगे कि मैं क्या भूल गई थी। तो ना मैं लिपस्टिक चेंज कर दूँगी, थोड़ा न्यूड कलर का लिपस्टिक लगाऊँगी क्योंकि मुझे ये थोड़ा डार्क दिख रहा था। तो यहाँ पे मैंने ना लिपस्टिक चेंज कर दिया है। अब मुझे अच्छा दिख रहा था थोड़ा लाइट कलर का लिपस्टिक। उसके बाद का लुक ये है। अब आप जल्दी से बताओ कि मैं क्या भूली हूँ अपने meakup में। तो यस, मैं भूल गई हूँ मस्करा लगाना और मैंने बनाया है smokey eye, वो बिना मस्करा बिना फॉल्स आई लेसेस के कैसा लगेगा। फॉल्स आई लेसेस तो मैं नहीं ट्राई कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास नहीं है। तो मैं I actually eye set eye line mascara ही लगाने वाली थी। तो मैंने दो मस्करा लगाया है, एक मेबलिन का हाइपर कर्ल मस्करा है, एक परसोनी का मस्करा है, वो भी हाइपर कर्ल है पर उससे होता नहीं है। तो दोनों को लगाने के बाद ना हमारी आई लेसेस एकदम फॉल्स आई लेसेस की तरह, आर्टिफिशियल आई लेसेस की तरह मोटी दिखने लगती हैं, इसलिए मैंने दोनों ट्राई किया है। तो अब आपको दिखेगा मेरा फाइनल लुक।
अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए अगली वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। Thank you.